Hello and welcome back everyone. जैसा कि लास्ट सेशन में हम लोगों ने डिस्कस किया था ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस, यानी कि ई कॉमर्स वेबसाइट्स के बारे में मैंने आपको बताया था। ई कॉमर्स वेबसाइट्स वो वेबसाइट्स होती हैं जहाँ पे हम लोग अपने गुड्स और सर्विसेज ऑनलाइन सेल और बाय करते हैं, यानी कि एज ए कस्टमर हम लोग ऑनलाइन बाय करते हैं। बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जहाँ पे हम लोग अपनी डेली यूज के सामान भी ऑनलाइन ख़रीदते हैं। तो ऐसी सारी वेबसाइट्स जो Internet की हेल्प से आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करती हैं बाय और सेल की, वो सारी की सारी वेबसाइट्स हमारी ई कॉमर्स के अंडर आती हैं। तो आपको कोई चार वेबसाइट्स का नाम, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए है ये क्वेश्चन, कोई चार वेबसाइट्स के नाम जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस की फैसिलिटी प्रोवाइड करवाती हैं, यानी कि जिसमें हम लोग ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं और उसको उसका पेमेंट भी ऑनलाइन कर सकते हैं, ऐसी कोई चार वेबसाइट का नाम कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे बताएंगे। आज का सेशन शुरू करते हैं। आज हम लोग बात करने वाले हैं Internet Security के बारे में। और जब भी Internet या उसकी SECURITY की बात आती है हम लोग अलर्ट हो जाते हैं। इम्पोर्टेंट सेशन है इसलिए क्योंकि कहीं ना कहीं आप Internet यूज कर रहे हैं, वो चाहे आप वीडियो देखने के लिए ही क्यों ना कर रहे हों। जहाँ भी हम लोग बात करते हैं Internet के यूजेज की, तो SECURITY एक इम्पोर्टेंट और अहम हिस्सा होता है हमारे मोबाइल फ़ोन्स के लिए या लैपटॉप्स के लिए या फिर हमारे ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस के लिए। ओके, कहीं ये कह सकते हैं कि SECURITY पॉइंट ऑफ व्यू से हम अगर लॉगिन करते हैं किसी भी वेबसाइट पे, वो ऑथेंटिक वेबसाइट है या नहीं है, ये हमारे जो कार्ड है उसकी जो हम शेयर करते हैं, सीवीवी कोड शेयर करते हैं, अपना पासवर्ड शेयर करते हैं, ओके, किसी भी वेबसाइट के साथ, तो उन सब चीज़ों में हमें क्या चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए और किस तरीके से हमें लॉगिन करना चाहिए, किस वेबसाइट पे जाना चाहिए, किस वेबसाइट को हमें यूज नहीं करना चाहिए, उन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे डिटेल में। सो, शुरू करते हैं सेशन। देखिए, जब बात करता हूँ मैं Internet Security की, तो ये अपने आप में एक ब्रांच है कंप्यूटर की जिसमें हम Internet और उससे रिलेटेड SECURITY इश्यूज़ पे बात करते हैं। ओके, आप ब्राउजिंग करते हैं, वेब ब्राउज़र का यूज़ करते हैं, तो सबसे पहला बात आती है ऑनलाइन फ्रॉड्स की, कि आपका कहीं ईमेल हैक नहीं हो जाए, आपका कोई पर्टिकुलर जो आपने कोई अकाउंट बना रखा है किसी कॉमर्स वेबसाइट पे वो हैक हो जाए, ओके, आपकी ट्रांजैक्शन रिलेटेड डिटेल्स लीक हो जाएं। तो इन सब के लिए एक रिस्क फैक्टर हमारा जो है उसको मिनिमाइज़ हम कैसे कर सकते हैं, अगर हम SECURITY पॉइंट ऑफ व्यू को माइंड में रखें और उसके बाद हम Internet का यूज़ करें। और Internet को यूज़ करने के लिए एक ही मूल मंत्र है और वो आपको ध्यान रखना है। कभी भी आप ब्राउजिंग करते हैं उससे पहले एक बार रुकिए, सोचिए और उसके बाद उसको यूज़ कीजिए। रुकिए और सोचिए मैंने क्यों कहा, क्योंकि अगर किसी वेबसाइट पे आप अपना लॉगिन करते हैं तो क्या वो वेबसाइट ऑथेंटिक है उसके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। अगर आपने लॉगिन कर लिया है तो उसके बाद भी आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि क्या हम लोग जो यूज कर रहे हैं, हम अपनी पर्सनल डिटेल शेयर कर रहे हैं, वो उस वेबसाइट पे शेयर करना सही है या नहीं है। इसीलिए कहा जाता है कि ई कॉमर्स वेबसाइट हो, चाहे आप किसी भी वेबसाइट पे जाएं, आप ये देखें कि वो ऑथराइज वेबसाइट है या नहीं है। अनऑथराइज वेबसाइट पे कभी भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ना करें। अपने डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड की डिटेल शेयर नहीं करनी चाहिए। ओके, सो बात करते हैं क्योंकि रिस्क फैक्टर होता है, हाई रिस्क ऑफ इंट्रोड्यूशंस और frauds such as phishing. Phishing पे बात करेंगे। फिशिंग एक बहुत ज़्यादा मतलब कह सकते हो स्कैम में यूज करते हैं हैकर्स। होता क्या है, आप बहुत बार देखते होंगे आपकी लॉटरी लग गई है, मेल आते होंगे आपको इस तरीके से, आप ये कैश प्राइस जीत के, अरे आपने कुछ किया नहीं, आपने लॉटरी के लिए कोई टिकट नहीं खरीदा, आपने कुछ नहीं किया, आपको कहाँ से लॉटरी लग सकती है, पॉसिबल नहीं है। तो अगर अगर इस तरीके के मेल अगर आपके पास आते हैं, वो सब स्कैम मेल होते हैं, उनको यूज ना करें, उनको ओपन करने ओपन करने की भी ज़रूरत नहीं, उनको डायरेक्ट डिलीट कर दें। ओके, ऐसे कोई मेल अगर आपके पास आता है तो उसको यूज ना करें। वो क्या होता है, एक फिशिंग पेज होता है, आप जब उस पर क्लिक करते हैं वो रीडायरेक्ट कर देता है एक नए पेज पे, और वो जो भी आप डिटेल फिल करते हैं वो सारे के सारा डेटा किसके पास चला जाता है, हैकर्स के पास, या फिर रिलेटेड वेबसाइट जो आपको डेटा फेच कर रही है आपको, उनके पास डेटा आपका पहुंच जाता है। तो इस तरीके के जो भी मेल आते हैं, don't go for that, direct उनको डिलीट करना है। ओके, वेरी गुड। बात करते हैं next, through internet providers valuable information and entertainment, it may leaves our computer unsecure due to many online threats. और ऑनलाइन थ्रेट्स में हमारी ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, वो चाहे आपका यूज़र नेम पासवर्ड करेक्ट करने की बात हो या उनको हैक करने की बात हो, क्रेडिट कार्ड, ऑनलाइन बैंकिंग जो भी आप यूज करते हैं उनको ट्रैक करना या उनकी डिटेल्स जो है वो अनऑथराइज वे में यूजर्स अगर एक्सेस कर लेते हैं तो वो आपके लिए एक समस्या बन जाती है। Okay, so some websites can also uh, install mal malwares on computer without user consistent, therefore leaving the computer damage or insecure. बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स होती हैं Internet पे जब आप विजिट करते हो, आप क्लिक करके किसी दूसरे रीडायरेक्ट हो जाते हो किसी पेज पे, और एक वो ऐसी वेबसाइट पे पहुंच जाते हो जिस पे आप कोई भी एड वगैरह पे भी क्लिक कर देते हैं तो वो आपके कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल हो जाता है और आपकी पर्सनल फाइल्स को भी डिलीट कर देता है। तो इस तरीके से जो हैकर्स हैं वो भी डैमेज पहुंचा सकते हैं आपके सिस्टम को, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना है। तो ऐसे जो आपके वायरस क्या होते हैं उनको जनरली हम लोग मालवेयर्स बोलते हैं। ओके, नाउ ऑनलाइन थ्रेट्स में इम्पोर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ऑनलाइन थ्रेट्स में आपके पास फिशिंग है, ईमेल स्पूफिंग, चैट स्पूफिंग, इस तरीके के जो आपके अटैक होते हैं। ओके, फिशिंग में एक मतलब एक ही जैसा हूबहू दूसरा पेज बना दिया जाता है और उसको रिडायरेक्ट करने के लिए उस पर आप जो इन्फॉर्मेशन भेजते हैं, क्लिक करते हैं, वो आपके रेस्पेक्टिव वेबसाइट पे ना जाके किसी और पेज पे चली जाती है। इसी तरीके से ईमेल स्पूफिंग जो मैंने बताया आपको, चैट स्पूफिंग की आपको इस तरीके से बात की जाएगी, कंजेशन आपको भेजा जाएगा कि ये लॉटरी लगी है, आप इस कम्युनिटी को ज्वाइन कर लीजिए, आपको ये फ़ायदा हो जाएगा वो, तो इन सबसे आपको बचना है। ओके, नाउ बात करते हैं, इसके लिए हमें सबसे पहला जो काम करना है कि आप इन सब चीज़ों से रिस्क को कैसे कर सकते हैं। सबसे पहला काम, आप अपने कंप्यूटर का फायरवॉल ऑन करके रखेंगे ताकि जो भी नेटवर्क से आपका पैकेट्स आए आपके सिस्टम में वो फिल्टर होके आए। दूसरा, आप एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का यूज कर सकते हो, एंटी स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर का यूज कर सकते हो। एंटी स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर होते हैं, कई बार ऐसा होता है जो आपके की लॉग्स के भी क्रिएट होने हो जाते हैं, कई बार आपका फ्रेंड ही आपके लिए समस्या बन जाता है, वो आया और आपके सिस्टम में कुछ ऐसा इंस्टॉल करके चला गया जो आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन उसके पास चली जाए। तो ऐसे केस में अगर ऐसा है तो आप एंटी स्पाईवेयर सॉफ्टवेयर्स का यूज करें, उससे आपका वो इस तरीके का कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होता है पीछे से बैकग्राउंड में तो वो उसको डिटेक्ट कर लेता है। और सबसे इम्पोर्टेंट वन, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको रखना है, हमेशा स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना के रखना है। कभी भी पासवर्ड ये ना रखें अपना नाम रख लिया, पेरेंट्स का नाम रख दिया, पेरेंट्स का फ़ोन नंबर, ब्रदर का फ़ोन नंबर, ओके, आपके दोस्त को सब पता है, वो आपका अकाउंट कभी भी हैक कर सकता है। Okay, friend is friend, but उसमें भी एक जहाँ पर्सनल यूज़ की बात आती है वो लिमिटेशंस वहाँ पे फिनिश हो जाती हैं। ओके, कहाँ से आपका स्कैम होगा, कहाँ से आपको थ्रेट है, वो अभी आपको नहीं पता है। सो आप इन चीज़ों का ध्यान रखें, अपना पासवर्ड किसी के साथ भी शेयर ना करें। Okay, so best practice for security, सबसे पहला आता है यूज स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। और स्ट्रॉन्ग पासवर्ड में बात करते हैं, कभी भी अपना पासवर्ड सिंपल नहीं रखना चाहिए। क्या होना चाहिए आपका? Combination of alphanumeric, special character could be used for creating password that is not an easy to crack and guess by other user. Do not keep your password such as your favorite color, your friend, your relative name, your bike number, your mobile number, either or single और combined option. Okay, these passwords are easily to guess. If a user know your personally, change your password frequently at least two और three weeks so that your account information remain secure. Okay, तो आपकी अकाउंट की जो डिटेल्स हैं वो सिक्योर रहेंगी। हैबिट होनी चाहिए मंथ में या थ्री वीक्स या टू वीक्स में एक बार आप अपना पासवर्ड चेंज कर लें और अपना पासवर्ड स्ट्रॉन्ग रखें, उसमें अल्फ़ाबेट्स भी हों, स्पेशल सिंबल्स भी हों, उसमें न्यूमेरिक डेटा भी हो, सच दैट उसको हैक करना आसान ना हो। ओके, और जैसा अभी मैंने बताया इस तरीके का बिल्कुल भी ना करें, अपना पासवर्ड इस तरीके का बिल्कुल नहीं बनाना आपको। Use strong password and can lower the risk of security breach. Effectiveness password depends on the security mechanism, software involvement generating strong password. कई आपके सॉफ्टवेयर होते हैं जो आपका स्ट्रॉन्ग पासवर्ड गेस करने के लिए आपके सॉफ्टवेयर जनरेट किए जाते हैं। वो क्या करते हैं, डिफरेंट कॉम्बिनेशंस बना के देखते हैं और उसके रेस्पेक्ट में आपको बताते हैं। अगर आपका सिंपल पासवर्ड होगा तो वो सॉफ्टवेयर गेस कर लेगा। अगर आपका कॉम्बिनेशन है डिफरेंट अल्फ़ाबेट्स, करेक्टर्स और न्यूमेरिक स्पेशल सिंबल्स, तो उसको गेस करना क्या हो जाएगा, सॉफ्टवेयर के लिए डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो हमेशा आपकी हैबिट होनी चाहिए कि पासवर्ड आपका कैसा होना चाहिए, कॉम्बिनेशन होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको रखना है हमेशा। और उसके लिए क्या करना है आपको, सिंपली इस तरीके का पासवर्ड आप ना दें। देखिए जहाँ पे जो एग्जांपल दिया हुआ है, ओके, कि आपका जो पासवर्ड है आपने सिंपल इस तरीके से दिया तो ये वीक पासवर्ड है। ओके, और यहाँ पे आके देखिए आपका स्ट्रॉन्ग पासवर्ड हो जाता है, यानी कि एट करेक्टर मिनिमम आपके होने चाहिए। लेंथ कितनी होनी चाहिए minimum, eight character, but mobile number complete direct mobile number ना हो, नंबर्स हो उसके साथ अल्फ़ाबेट्स हो, उसमें स्मॉल भी हो सकता है, कैपिटल अल्फ़ाबेट्स भी हो सकते हैं। इस तरीके के पासवर्ड आपको रखना है। ओके, सो एटलीस्ट आप ये गाइडलाइन आपको फॉलो करनी है। एग्जाम में इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड के लिए क्या गाइडलाइंस होनी चाहिए। तो आपका जो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड है वो बारह से चौदह करेक्टर का होना चाहिए और उसमें आप कोई भी चीज़ रिपीट ना करें ज़्यादातर। Okay, and small alphabets, capital alphabets और ओके इनसे आप बचें, उनका यूज कर सकते हैं, बट आपका जो नंबर सीक्वेंस है वो उसका बात का ध्यान रखना है। यूज़र नेम का ही आप पासवर्ड ना रखें या फिर रिलेटिव या पेट नेम को यूज ना करें। ओके, नंबर्स हों, सिंबल्स हों, ये ज़रूरी है। ओके, और कैपिटल और लोअर केस का कॉम्बिनेशन हो। Avoid using the same password for multiple sites. एक साइट के लिए एक ही पासवर्ड है उसको दूसरी साइट पे यूज ना करें, क्योंकि अगर एक जगह से पासवर्ड गेस हो गया तो वो आपके हर एक अकाउंट को आपका यूज कर सकता है, आपका फ्रेंड या जो भी आपका कह सकते हो कि इंट्रूडर्स है या अनऑथराइज यूज़र है वो उसको यूज़ कर सकता है। So avoid using something that are public और work workmates know your strong likes and dislike इस तरीके का पासवर्ड आपको नहीं रखना चाहिए। Random password generator if possible उनका यूज कर सकते हो। तो रैंडम पासवर्ड जनरली इस तरीके के जनरेट करके देते हैं। देखिए इसमें आप small numbers, capital letters, special symbol सब कुछ है। तो ये आपका क्या है, एक तरीके का एग्जाम्पल है स्ट्रॉन्ग पासवर्ड का। ओके, तो इस तरीके का पासवर्ड आपको बनाना चाहिए और उसको यूज करना चाहिए। ओके, एंड अगर आपको कोई समस्या होती है तो आप अपनी एक पर्सनल डायरी मेंटेन कर सकते हैं और उसको आप अपने किसी लॉकर में रख सकते हैं अगर आपको याद करने में समस्या होती है तो। ओके, नाउ और भी बहुत सारे यूज हैं, आज हम सिर्फ इसी के बारे में बात कर रहे हैं, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड के बारे में। और जो डिफरेंट आपके स्ट्रॉन्ग पासवर्ड के बाद क्या-क्या हमारे Internet Security से रिलेटेड और क्या-क्या हमें ध्यान रखना चाहिए जिनका डे टू डे लाइफ में हमारा काम रहता है, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। So till then keep watching, keep learning. नए यूजर हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए सच दैट जब भी नया वीडियो अपलोड करें तो वो आपको नोटिफिकेशन उसका मिल जाए। एंड प्लेलिस्ट ज़रूर विजिट कीजिए, वहाँ पे सारे वीडियोज़ हमारे क्या हैं, कैटेगराइज हैं सब्जेक्ट वाइज और क्लास वाइज, तो आपको स्टडी करने में आसानी होगी। So thank you.